नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड, चैनल पर फर्स्ट बार पधारे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है कि चैनल के द्वारा आपको रोजाना आंगनबाड़ी से संबंधित होमगार्ड्स, संविदा कर्मी और फ्रेंड्स मौसम विभाग तथा एजुकेशनल न्यूज और देश विदेश से जुड़ी तमाम खबरों की अपडेट सबसे पहले और विद प्रूफ के साथ, सच्चाई के साथ आपको प्रोवाइड करवाई जाती है। तो फ्रेंड्स आज हो चुकी है तीन दिसंबर 2019। आज के सभी राज्यों के होमगार्डों से संबंधित ताज़ा खबरों की अपडेट है वो आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। आप देख सकते हो वीडियो के थंबनेल में तीन दिसंबर 2019 से सत्रह सौ पचहत्तर होमगार्ड ड्यूटी हुई है और ख़त्म, एरियर भुगतान जारी, वेतन घोटाला और अच्छे कार्य करने वाले होमगार्ड होंगे सम्मानित। तो दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर आप देख सकते हो कि जो भी होमगार्ड अब अच्छा कार्य करेंगे उनको किया जाएगा सम्मानित। तो चलिए फ्रेंड्स बिना को टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जान लीजिए पूरी अपडेट। सबसे पहली खबर आप देख सकते हो उत्तर प्रदेश से कि होमगार्ड वेतन फर्जीवाड़ा दो और कर्मचारियों के खिलाफ सबूत मिले हैं। दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर आप दो दिसंबर 2019 कल शाम छः बजे की खबर आप देख सकते हो, हमें कल शाम ही मिली थी कि होमगार्ड वेतन फर्जीवाड़ा में जिला मुख्यालय के दो और कर्मचारियों की मिली भगत के सबूत मिले हैं। इनके खिलाफ कुछ और तथ्य जुटाए जा रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि इनकी जल्द ही गिरफ्तारी की जाएंगी और वहीं इस मामले में सीओ गोमती नगर और सीओ हजरतगंज ने ग्रामीण इलाकों के थानों में तैनात होमगार्डों के मास्टरों की जांच पूरी कर ली है। नोएडा में हुए होमगार्ड वेतन के फर्जीवाड़े से ऐसा हड़कंप मचा है कि हर जिला जांच की चपेट में आ गया है। लखनऊ के जिला कमांडेंट मुख्यालय से पहली गिरफ्तारी जिला कमांडेंट कृपा शंकर पांडे की हुई है। इस मामले में दो और लोग लखनऊ से जेल जा चुके हैं। इस मामले में सभी थानों में तैनात होमगार्ड के मास्टरों की जांच हो रही है और दो थानों के होमगार्डों के वेतन में कुछ गड़बड़ियां मिली हैं। इसके बाद ही सभी थानों में तैनात होमगार्ड के मास्टरों की जांच की जा रही है। इससे ग्रामीण थानों में तैनात रहे होमगार्ड के वेतन के ब्यूरो का मिलान कर लिया गया है। इसमें कुछ गड़बड़ी पाई गई है अथवा नहीं, इस बारे में अधिकारी कुछ नहीं बोल रहे हैं। और नेक्स्ट खबर आप देखो उत्तर प्रदेश होमगार्ड ड्यूटी में घोटाला कैसे किया गया है, इसकी पूरी अपडेट आपको इस वीडियो में मिल जाएगी कि मैं हूं होमगार्ड दोस्तों कि उत्तर प्रदेश के दो जिलों में होमगार्ड जवानों की फर्जी तैनाती दिखाकर सरकारी पैसे हड़पने के आरोप में अब नौ अधिकारियों की गिरफ्तारी हो चुकी है। लेकिन बताया जा रहा है कि इस विभाग में भ्रष्टाचार का खेल है दो जिलों तक सीमित नहीं है और न ही ड्यूटी में हेर फेर तक, बल्कि इसका दायरा काफ़ी व्यापक यानी कि बड़ा है और ये पिछले कई साल से होता चला आ रहा है। करीब दो हफ्ते पहले नोएडा में होमगार्ड विभाग में अधिकारियों की मिलीभगत से होमगार्ड जवानों की ड्यूटी का खेल सामने आया था और पता चला कि थानों में होमगार्डों की संख्या बढ़ा चढ़ाकर दर्ज कराई जाती है, जबकि वास्तव में भेजे गए होमगार्डों की संख्या इससे काफ़ी कम होती है। बढ़े हुए जवानों के वेतन भुगतान की राशि का अधिकारी अधिकारी बंदरबाट कर लेते हैं। मामला संज्ञान में आते ही पांच अधिकारियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है और होमगार्ड मंत्री चेतन चौहान ने राज्य के सभी जिलों की इस तरह की अनियमितता की जांच के आदेश भी जारी कर दिए हैं। आपको भी ये रोचक तथ्य लगेंगे। आप देखो सरकार बनाने का दावा पेश करेंगी भाजपा और जेजेपी।
और दोस्तों इसके अलावा आप देख सकते कि लेकिन उसके अगले ही दिन यानी कि 18 नवंबर को नोएडा के जिला कमांडेंट होमगार्ड्स के दफ्तर में उस कमरे में आग लग गई, जहां इस कथित घोटाले से संबंधित दस्तावेज रखे गए थे। और बुधवार को कथित कथित तौर पर आग लगाने वाले प्लाटून कमांडर राजीव कुमार को जब पुलिस ने गिरफ्तार किया तो वो खुद भी हैरान रह गया कि दस्तावेजों को जलाने के पीछे वही व्यक्ति है जिसने सबसे पहले कथित घोटाले की जानकारी दी थी। नोएडा के एसएसपी वैभव कृष्ण बताते हैं कि इसी साल जुलाई महीने में राजीव कुमार ने इस घोटाले के बारे में लिखित शिकायत दर्ज की थी, जिसके आधार पर विभागीय जांच कराई गई है और दोषी पाए गए लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करके उन्हें गिरफ्तार किया गया है। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर राजीव कुमार को दस्तावेज जलाने के आरोप में गिरफ्तार भी कर लिया गया है। इससे पहले 20 नवंबर को नोएडा पुलिस ने इसी मामले में पांच लोगों को गिरफ्तार किया था, जिसमें डिविजनल कमांडेंट राम नारायण चौरसिया और असिस्टेंट कमांडेंट सतीश चंद्र भी शामिल थे। चौरसिया साल 2017 से 2019 तक नोएडा में होमगार्ड कमांडेंट के पद पर रह चुके हैं। और नेक्स्ट खबर आप देखो उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ से दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर निकल के आई है। होमगार्ड होमगार्ड घोटाला कंपनी कमांडर से होमगार्ड तक के खातों की होगी अब जांच। और live Hindustan dot com online news paper है, उसी के माध्यम से दोस्तों खबर मिली है कि सूबे के होमगार्ड घोटाले तार अलीगढ़ से जुड़ चुके हैं। एसटीएफ मामले ने मामले में मंडलीय होमगार्ड को गिरफ्तार किया था। अब जिले में तैनात होमगार्ड्स के अवैतनिक कंपनी कमांडर से लेकर होमगार्ड तक के खातों की जांच होगी और सभी को बैंक खातों, पासबुक आदि की जानकारी देनी होगी। बैंक खातों से हुए बीते सालों में कैश ट्रांजैक्शन की जांच भी होगी। गौतम बुद्ध नगर में होमगार्ड हाजिरी घोटाले का खुलासा होने के बाद प्रदेश के अधिकांश जिलों में इसकी जांच शुरू हो चुकी है। होमगार्ड विभाग में तैनात बड़े अधिकारी ही नहीं, कुछ पुलिस के अधिकारी संदिग्ध मांगे जा रहे हैं और घोटाले में होमगार्ड के अधिकारियों ने पुलिस के साथ ही जालसाजी की है। होमगार्ड विभाग के उच्च अधिकारियों से सांठगांठ के चलते अधिकांश इंस्पेक्टर और थाना प्रभारियों के फर्जी हस्ताक्षर व फर्जी मुहर लगाई गई है। ड्यूटी का पैसा ले लिया गया है और जो होमगार्ड ड्यूटी पर नहीं आए उनकी फर्जी तरीके से हाजिरी लगा दी गई है और फर्जी उपस्थिति के आधार पर होमगार्ड जवानों के खाते में वेतन भी भेज दिया जाता था। घोटाले में शामिल अधिकारी जवानों से अपना हिस्सा ले लेते थे। इसके लिए असली मस्टरोल पकड़ फाड़कर फर्जी मस्टरोल कार्यालय में ही तैयार किया जाता था। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो पूरी अपडेट कि इस मामले में रामनारायण चौरसिया, मंडलीय कमांडेंट अलीगढ़, तत्कालीन जिला कमांडेंट होमगार्ड्स गौतम बुद्ध नगर सहित चार अधिकारियों की गिरफ्तारी हो चुकी है और होमगार्ड ड्यूटी घोटाले में गिरफ्तार किए गए अलीगढ़ के divisional commandant R Narayan Chaurasia पूर्व भी विवादों में घिर चुके हैं। और अब जिला कमांडेंट संदीप कुमार सिंह ने जनपद के सभी थाना अध्यक्ष, थाना प्रभारियों से थाने में समन से अवैतनिक company commander, block organisation, duty incharge, home guard और ड्यूटीरत होमगार्ड्स के बैंक खातों का रिकॉर्ड मांगा है।
और नेक्स्ट खबर आप देखो, उत्तर प्रदेश के बलरामपुर से खबर आई कि उत्पीड़न के खिलाफ लामबंद हुए होमगार्ड्स। बलरामपुर से दोस्तों खबर आप देखते हो फ्रेंड्स, बहुत ही बड़ी खबर उत्तर प्रदेश के बलरामपुर से है कि जिला कमांडेंट के रवैये एवं उत्पीड़न के खिलाफ होमगार्ड्स पूरी तरह लामबंद हो गए हैं। उत्तर प्रदेश होमगार्ड अवैतनिक अधिकारी व कर्मचारी एसोसिएशन के बैनर तले होमगार्डों ने कार्य बहिष्कार करते हुए रविवार को कलेक्टर गेट का पर विरोध किया और जिला कमांडर के खिलाफ नारेबाजी करते हुए एसोसिएशन के सदस्यों ने निष्कासित होमगार्डों को तत्काल बहाल किए जाने की मांग भी की है। और जिला अध्यक्ष वीरेंद्र प्रताप शुक्ल के नेतृत्व में एसोसिएशन के सदस्य एवं भारी संख्या में होमगार्ड ने रविवार को तहसील गेट पर विरोध प्रदर्शन शुरू किया। प्रदर्शन को संबोधित करते हुए जिला अध्यक्ष ने कहा कि जिला कमांडेंट द्वारा नोटिस काटकर होमगार्डों का उत्पीड़न किया जा रहा है और कुछ होमगार्डों को बिना गलती के निष्कासित कर दिया गया है। जिला कमांडेंट भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाने वाले होमगार्डों को प्रताड़ित करते हैं। और अगली खबर आप देखो, हरियाणा के जो सत्रह सौ पिचहत्तर होमगार्डों पर रोजी रोटी का संकट पुलिस विभाग ने समाप्त की सेवाएं। दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर है, वीडियो के थंबनेल में लिखा गया था कि हरियाणा के होमगार्डों में सत्रह सौ पिचहत्तर होमगार्डों की ड्यूटी हुई है समाप्त। एक दिसंबर 2019 की फ्रेंड से खबर आप देखो, बहुत ही बड़ी बैड न्यूज है हरियाणा के रहने वाले होमगार्डों के लिए। हरियाणा के सत्रह सौ पिचहत्तर होमगार्डों पर रोजी रोटी का संकट गहरा गया है। पुलिस विभाग ने अनुबंध संपन्न होने पर इनकी सेवाएं समाप्त कर दी हैं। पुलिस मुख्यालय के प्रवक्ता ने इस बारे में जानकारी दी कि प्रवक्ता ने बताया कि आतंकवादियों द्वारा पुलवामा में भारतीय जवानों पर हमला करने के बाद प्रदेश में सुरक्षा व्यवस्था के मद्देनजर सिरसा, अंबाला, हिसार तथा फतेहाबाद के लिए 2 मार्च 2019 से 30 अप्रैल 2019 तक बारह सौ पिचहत्तर तक लोकसभा चुनाव के मद्देनजर रोहतक, करनाल, सोनीपत, मेवात, पंचकुला तथा जींद के जिले के लिए 500 होमगार्ड जवानों को अनुबंध आधार पर बुलाया गया था तथा इनकी अनुबंध अवधि समाप्त होने तक कानून व्यवस्था तथा सुरक्षा की दृष्टि से देखते हुए दोबारा इकतीस अप्रैल से 30 नवंबर 2019 तक उनकी अनुबंध अवधि बढ़ा दी गई है। जिस उद्देश्य के लिए उनको बुलाया था वह समाप्त होने पर उन्हें वापस भेज दिया गया है। दरअसल हरियाणा पुलिस द्वारा हरियाणा प्रदेश के सभी जिलों में चुनाव, ट्रैफिक व्यवस्था, कानून व्यवस्था को देखते हुए आवश्यकता के अनुसार सीमित क्षेत्र, सीमित समय के लिए होमगार्ड जवानों को बुलाया जाता था। प्रवक्ता के अनुसार आवश्यकता पड़ने पर इन्हें दोबारा कानून व्यवस्था आदि बनाए रखने के लिए दोबारा अनुबंध आधार पर समय अवधि के साथ बुलाया जा सकता है। और नेक्स्ट खबर आप देखो, उत्तर प्रदेश की जांच के बाद होगा होमगार्ड के चौंतीस महीनों का एरियर का भुगतान। दोस्तों वीडियो के थंबनेल में लिखा गया था कि एरियर भुगतान जारी, यानी दोस्तों अब चौंतीस माह के बाद होगा इन होमगार्डों के एरियर का भुगतान। होमगार्डों को चौंतीस माह के एरियर का भुगतान मस्टरोल की व्यापक जांच के बाद किया जाएगा। शासन ने इसके लिए सभी जिलों में एक अपर जिलाधिकारी, एडीएम स्तर के अधिकारी की अध्यक्षता में कमेटी गठित करने का फैसला किया है। सुप्रीम कोर्ट के 30 जुलाई 2019 के फैसले के अनुसार होमगार्ड को 6 दिसंबर 2016 से 30 सितंबर 2019 तक के बड़े ड्यूटी भत्ते के एरियर का भुगतान किया जाना है। इस कारण शासन ने 1 दिसंबर 2016 से 30 सितंबर 2019 तक के मास्टर रोलों की जांच कराने का फैसला किया गया है। यानी दोस्तों जो ये होमगार्ड वेतन घोटाला है, इसकी संपूर्ण यानी कि व्यापक जांच होने के बाद ही सभी होमगार्डों को मिलेगा चौंतीस माह का एरियर। और नेक्स्ट खबर फ्रेंड्स आप देख सकते हो बहुत ही बड़ी है कि बेहतर कार्य करने वाले होमगार्ड किए जाएंगे सम्मानित। दोस्तों बहुत ही बड़ी न्यूज निकल गई है, फिरोजाबाद से है। होमगार्ड कंपनी कमांडर कंपनी संख्या आठ के मोहलागंज स्थित कार्यालय पर रविवार को होमगार्डों का सम्मान समारोह आयोजित किया गया। कार्यक्रम का शुभारंभ company commander Shri Laxmikant Sharma M A two D G Kalyan Singh ने किया। इस दौरान कंपनी कमांडर लक्ष्मीकांत शर्मा ने कहा कि हमें कभी हीन भावना से ग्रसित न काम नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि अच्छे कार्य करने वाले होमगार्ड होंगे अब सम्मानित। तो फ्रेंड्स ये थी पूरी अपडेट आज की जो प्रमुख होमगार्ड से जुड़ी मुख्य खबरों की अपडेट आपको इस वीडियो के माध्यम से मिली गई होगी। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को जल्द से जल्द लाइक करके इस वीडियो को अपने होमगार्ड जवानों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for you watching my video.